कोरोना महामारी के बीच नीट व जेईई प्रवेश परीक्षा न कराए जाने की मांग को लेकर तथा लखनऊ में प्रदर्शन कर रहे सपा छात्र सभा के निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष दिग्विजय सिंह देव व अन्य पदाधिकारियों तथा कार्यकर्ताओं पर पुलिस के बर्बर लाठीचार्ज के विरोध में 1 सितंबर मंगलवार को मुरादाबाद में भी सपा छात्र सभा के कार्यकर्ताओं ने छात्र सभा के निवर्तमान प्रदेश सचिव चौधरी मोहम्मद असलम खां के नेतृत्व में जिला अधिकारी के कार्यालय पर जोरदार नारेबाजी व प्रदर्शन किया तथा जिला अधिकारी मुरादाबाद के माध्यम से महामहिम राज्यपाल महोदया को एक ज्ञापन प्रेषित किया, जिसमें कहा गया है कि कोरोना संक्रमण काल में नीट व जी की प्रवेश परीक्षा सहित किसी भी प्रकार की परीक्षा कराना छात्र छात्राओं व अभिभावकों के जीवन से खिलवाड़ करना है। अतः इन परीक्षाओं को स्थगित किया जाए तथा लखनऊ में प्रदर्शनकारी छात्रों पर बर्बर लाठीचार्ज करने वाले पुलिसकर्मियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाए। इस बारे में जानकारी देते हुए सपा छात्र सभा के निवर्तमान प्रदेश सचिव चौधरी मोहम्मद असलम खान ने बताया।
देखिए, जैसा कि आपको पता है कि सारा विश्व इस टाइम कोरोना जैसी महामारी से जूझ रहा है और सभी स्कूल कॉलेज अब तक बंद चले आ रहे थे। अभी ऐसे में सरकार का एक आदेश आता है कि जेई और नीट की परीक्षाएँ के संबंध में जे समाजवादी छात्र सभा ने उसका पूरा विरोध किया है और विरोध जगह जगह पर चल रहा है। ऐसे में समाजवादी छात्र सभा मांग करती है कि जेई और नीट वाली परीक्षाओं को निरस्त किया जाए, क्योंकि यदि कोई छात्र छात्रा अगर इस रोग से ग्रसित हो जाता है तो अपने घर जाएगा, उसके घर परिवार वाले भी इसकी चपेट में आएँगे। ऐसे में छात्र छात्रा की भविष्य के साथ में और छात्र छात्राओं के स्वास्थ्य के साथ में खिलवाड़ समाजवादी छात्र सभा कतई बर्दाश्त नहीं करेगी। ऐसी परीक्षाओं को निरस्त करने की मांग करते हैं हम लोग। जी, जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से राज्यपाल महोदय के ज्ञापन दिया गया है और मांग की उठाई गई है। साथ ही लखनऊ में जो बर्बरता की गई है छात्र छात्राओं के साथ में मारपीट की गई है, पुलिस ने बलपूर्वक छात्र छात्राओं को जबरदस्ती उठा करके जेल में घुस ठूस दिया है, उनकी भी रिहाई के लिए हमने मांग उठाई है और इस संबंध में हमने देखिए, ऐसा है कोई भी छात्र छात्रा जब अपने घर से परीक्षा देने के लिए निकलेगा निकलते हैं और लाखों की संख्या में छात्र छात्र एक जगह पे एकत्रित होंगे। एक तरफ सरकार दावा करती है कि धारा 144 लगाई गई है, दूसरी तरफ लाख लाखों छात्र छात्राएं एक जगह पे इकट्ठा होकर परीक्षाएं देंगे। ऐसे में यदि कोई ग्रसित होता है तो उसके कि उसके जिम्मेदार शासन या प्रशासन होगा या ये सरकार होगी। यदि समाजवादी छात्र सभा इसका पूरी तरीके से विरोध करती है, यदि कोई भी सरकार इस आदेश को अपने वापस नहीं लेती है, परीक्षाओं को निरस्त नहीं करती है, तो समाजवादी छात्र सभा आंदोलन के लिए बाध्य होगी।
इस दौरान मुख्य रूप से रिजवान चौधरी, हर्ष चौधरी, शारिक पाशा, मोहम्मद मोहसिन, तनवीर हसन, विनय चरण, अक्षय भटनागर, आफ्ताब पाशा, विपिन कुमार, तुषार शर्मा, खुशबू अली आदि भी मौजूद रहे। सभी प्रदर्शनकारियों ने इस अवसर पर जोरदार नारेबाजी की।